हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज की लेटेस्ट कॉम्पिटिटिव एग्जाम और जॉब अपडेट बताऊंगा, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। पसंद आने पर लाइक्स, नए लोग सब्सक्राइब करना ना भूलें। जैसा कि आप देख सकते हैं, वित्त विभाग के फैसले के बाद कैबिनेट में जाएगा प्रस्ताव। तो बिहार की वैकेंसियों पर है जो कि सबसे पहले चर्चा करते हैं। तो क्या है, राज्य के स्कूलों में कक्षा एक से बारह तक लगभग पौने दो लाख शिक्षकों की बहाली के लिए शिक्षक नियुक्ति नियमावली 2022 की फाइल शिक्षा विभाग ने वित्त विभाग को भेज दी है। वित्त विभाग से फाइल लौटने के बाद शिक्षा मंत्री की अध्यक्षता में विभागीय उच्च अधिकारियों की बैठक के बाद उसे अंतिम रूप से देकर कैबिनेट से स्वीकृति ले। सभी प्रक्रिया पूरी होने के बाद सातवीं चरण का वैकेंसी का इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों का भी और इंतजार करना पड़ेगा। वित्त विभाग को भेजी गई नियमावली में बी टेट, सी टेट और एस टी के रिजल्ट पर साठ प्रतिशत और शैक्षणिक व प्रशासनिक मैट्रिक से स्नातकोत्तर, डी एल एड और बी एड तक चालीस प्रतिशत वेटेज का प्रावधान है। तो ये जो है आप देख रहे हैं क्या क्या प्रावधान किया गया है। तो ये जो है आपको बी टेट, सी टेट और एस टी टी के रिजल्ट पर साठ प्रतिशत और शैक्षणिक और प्रशिक्षण योग्यता जैसे मैट्रिक से स्नातकोत्तर, डी एल एड और बी एड तक इसका चालीस प्रतिशत वेटेज का प्रस्ताव में यह भी है कि सातवें चरण में शिक्षक बहाली के लिए अभ्यर्थियों से केंद्रीकृत सेंट्रलाइज तरीके से ऑनलाइन है जो कि आवेदन लिए जाएंगे। किस नियोजन में शिक्षक बनना चाहते इसका ऑप्शन भी मांगा जाएगा, मतलब पहले ही है जो कि किस नियोजन में ये ऑप्शन है जो कि शुरू में ही मांग लिया जाएगा। नियुक्ति की प्रक्रिया पूरी करने के बाद कमेटी होगी जो आवेदन के स्क्रूटनी तैयार करे, जो कि अंतिम मेधा सूची है जो कि तैयार करेगी। तो मतलब ये जो नियमावली आपकी बन रही है। और क्या है, शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया में हो रहा बड़ा बदलाव। ऑनलाइन आवेदन में अभ्यर्थियों की मेधा सूची पूरी पारदर्शी होगी। बिहार में है जो कि मंत्री भी बदल चुके हैं। नए शिक्षक भर्ती नियमावली को अंतिम रूप से देकर है जो कैबिनेट ले जाने में देर हो रही है। कक्षा एक से आठ तक के शिक्षक बहाली में शामिल होने के लिए अभी बी टेट और सी टेट कितने लाख अभ्यर्थी हैं अभी वर्तमान में? तो वर्तमान में है, है जो कि आपको दो दशमलव पचास लाख है, मतलब ढाई लाख अभ्यर्थी है। प्रारंभिक स्कूलों में लगभग कितनी होनी है, एक लाख शिक्षकों की बहाली होनी है प्रारंभिक स्कूलों में। और हाई स्कूलों में कितनी होनी है, पचहत्तर से अस्सी हज़ार। पहले तैयारी थी कि अगस्त के अंत तक प्रारंभिक और सितंबर अंत तक हाई स्कूल के वैकेंसी आ जाए, पहले ये तैयारी थी। सहमति बनी तो बहाली के लिए यह भी प्रावधान हो सकता है। तो क्या है, मैट्रिक और इंटर प्रशिक्षण के प्राप्त अंकों की तीन से भाग देने पर मेधा अंक आएगा, इसे चालीस प्रतिशत से निकाला जाए। बीटेट और सीटेट अंकों को साठ प्रतिशत। कक्षा छः से आठ तक क्या है, स्नातक और प्रशिक्षण के कुल प्राप्त अंकों को दो से भाग देकर इसे चालीस प्रतिशत निकाला जाएगा। फिर टीईटी या सीटेट वाले साठ प्रतिशत निकाल कर जो कि जोड़कर जो कि मेधा सूची जो कि बनेगा। उसी तरह नौवीं दसवीं का वही हाल है, चालीस प्रतिशत होगा स्नातक व प्रशिक्षण के को दो से भाग देने पर। इसके बाद एस के अंकों को फाइनल मेधा सूची में जोड़ा जाएगा। कक्षा ग्यारह बारह में क्या है, पीजी और प्रशिक्षण प्राप्त दो से भाग चालीस प्रतिशत, एस के अंकों को सात प्रतिशत के हिसाब से जो अतिथि शिक्षकों को वेटेज दिया जाए, पाँच अंकों का वेटेज मिलेगा। भूतपूर्व सैनिक की विधवा को जो कि दस अंकों का वेटेज मिलेगा। उच्च माध्यमिक स्कूल तिथि। तो ये जो कि पूरी प्रक्रिया है जो कि आप देख रहे हैं। तो मतलब है शिक्षक सातवें चरण में है जो कि आपको एक से बारह तक पौने दो लाख वैकेंसी है जो कि आएगी। और ये जो है थोड़ी सी आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। इसमें लिखा हुआ नियमावली आपकी बन रही, नियमावली जैसे ही होगा। पहले क्या था कि अगस्त के अंत तक करना है, सितंबर के अंत तक हाई स्कूल के, लेकिन अब इसमें जो है एक दो महीने की और देरी हो सकती है। नियमावली जैसे ही कंप्लीट होगा तब आपकी बहाली आएगी। दूसरी वैकेंसी बिहार की चलते हैं, क्या है तो दूसरी बहाली क्या है उसको देखते हैं। राजस्व विभाग में है जो कि 2700 पदों पर होगी भर्ती। तो ये पद किस तरह के होंगे तो इसको देखते हैं। तो राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में 2700 पदों पर नियुक्ति का रास्ता है जो कि साफ हो गया है। रिक्तियां मांग ली गई है और मंगा ली गई है। आरक्षण की रूपरेखा तय हो गई। संभव है कि इसी सप्ताह प्रक्रिया शुरू हो जाए। तो इस सप्ताह अगर प्रक्रिया शुरू हो जाए तो कोई आश्चर्य की बात नहीं। विशेष भूमि सर्वेक्षण के लिए सभी नियुक्तियां संविदा पर आधारित होगी। तो ये क्लियर है कि ये जो नियुक्तियां होंगी ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर होगी। भूमि सर्वेक्षण के पूरा होने के साथ ये पद भी समाप्त हो जाएंगे। इनकी घोषणा है जो कि राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग चालू वित्त वर्ष के बजट में भी प्रावधान किया है। विभागीय सूत्रों के अनुसार होता है अमीन, कानूनगो एवं सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी को सहायक सत्ताईस सौ अधिक पदों का सृजन हो चुका है। इनकी आवश्यकता इसलिए पड़ रही है क्योंकि पहले नियुक्त कर्मी सेवाओं के चयन दूसरी नौकरी में चले गए हैं। इसके साथ 200 से अधिक कर्मी ने फर्जी सर्टिफिकेट में आ गए हैं। सूत्रों ने बताया पहले कि 20 के अलावा 18 जिलों में भी सर्वेक्षण शुरू किया। अड़तीस जिले हैं, 20 जिलों में जो कि सर्वेक्षण है जो कि शुरू पहले हुआ था, 18 जिलों में शुरू हो गया। इसलिए प्रयास होगा कि नियुक्ति अधिकतम तीन महीने के भीतर पूरी कर ली जाए। इन पदों में नियुक्ति आम स्नातक के साथ इंजीनियरिंग के डिग्री धारकों को भी अवसर मिलेगा। तो ये जो है आपको सत्ताईस सौ पदों की बहाली जो कि इसी सप्ताह आ सकती है। बिहार पुलिस में ट्रैफिक आईजी का नया पद है, इसके अलावा ट्रैफिक आईजी के डीएसपी समेत 16 पद की इनमें एक एक प्रशाखा पदाधिकारी, सहायक आसुनी अवर निरीक्षक, चालक, हवलदार, निरीक्षक, सिपाही शामिल होंगे। इससे क्या फ़ायदा होगा, ये जो वैकेंसी सृजित जो किया गया, ये वैकेंसी जब भी आएगी तो ये जुटेगी, चाहे B S S C, B P S C, B T S C, B P S S C, C S B C, जहाँ से भी आएगी वो जुड़ेगी। तो बिहार में दो, एक तो पौने दो लाख शिक्षकों की वैकेंसी और दूसरी जो कि सत्ताईस सौ राजस्व कर्मचारी, ये राजस्व विभाग का है जो कि इसी सप्ताह है जो कि आएगा।
और क्या क्या पद रहेंगे? अमीन कानूनगो और सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी के सबसे ज़्यादा अमीन के रहेंगे, उसके बाद कानूनगो, उसके बाद उसके बाद आते हैं दूसरी खबरों पर। बीपीएससी की परीक्षा की है जो कि कन्फ्यूज़न है, जो कि एक तरह से मानकर चलाया जाए, अब खत्म हो गई। अब 30 सितंबर को ही अब होने की, क्योंकि अब जयमर उमर की तैयारी किया जा रहा है। और तो ये आप देख रहे हैं कि सड़सठवीं बीपीएससी का कदाचार मुक्त के लिए सभी परीक्षा केंद्रों पर जैमर लगाएँ। साथ ही बाद में बनाए गए अतिरिक्त परीक्षा केंद्र अधीक्षक एवं वीक्षक किसी सरकारी पदाधिकारी को ही बनाया जाएगा। वीक्षक जो है राजकीय विद्यालयों के प्रधानाध्यापक को भी बनाया। अतिरिक्त केंद्रों पर दंडाधिकारी की भी नियुक्ति की जाएगी। ग्यारह सौ तिरपन केंद्रों पर है जो कि परीक्षा होगी। आठ सौ दो पद के लिए हो रही है, बारह बजे से दो बजे को। बीपीएससी ने कहा है कि प्रवेश परीक्षा अब चौदह सितंबर की बजाय बीस सितंबर से उपलब्ध होंगे। एग्जाम दोपहर बारह बजे से दो बजे तक होगा, ग्यारह बजे तक प्रवेश किया जाएगा और ये चेंज हुआ था। तो ये जो है आपकी परीक्षा की तैयारी चल रही है, इसलिए तीस सितंबर को मानकर ही जो कि तैयारी करें। और current affairs, Bihar special, Bihar economic survey, Bihar का स्वतंत्रता संग्राम या भारत का स्वतंत्रता संग्राम, ये आधुनिक इतिहास पर है जो कि ज़्यादा जोर देना है। उसके बाद आते हैं दूसरी खबरों पर। झारखंड का न्यूज़ क्या है, कल क्योंकि 1932 का खतियान का स्थानीयता आधार था, पिछड़ों का आरक्षण भी चौदह प्रतिशत बढ़ाकर सत्ताईस प्रतिशत सहमति बन गई। विधानसभा में विधेयक लाएगी सरकार, तो 1932 का खतियान स्थानीयता नीति का आधार बनेगा। इस निर्णय के साथ ही हेमंत सोरेन ने जो कि ये सब हुआ है। और ये उदाहरण 1950 पहले क्या था कि मुख्यमंत्री रघुवर दास के शासनकाल में कि उन्नीस सौ पचासी से जो झारखंड में रह रहे हैं वो माना जाता था, स्थानीय निवासी मानाए जाएंगे। और जिनके परिवार का नाम 1932 या इसका पूर्व हुए ज़मीन में सर्वे का नाम है। 1932 के खतियान आधारित स्थानीय मुक्त अहम हिस्सा रहा। तो ये, ये जो है आप देख सकते हैं खतियान के आधार पर स्थानीय संवैधानिक पीठ कर चुकी है निरस्त। हालांकि ये पहले भी एक बार है जो कि निरस्त हो चुकी है। और इसमें कहा गया कि चौदह और सोलह का उल्लंघन बताया। हाईकोर्ट ने कहा था किसी के साथ भेदभाव हम नहीं कर सकते। अब आगे क्या होगा, विधानसभा में पेश होगी, सत्र बुलाएगी, ऐसा नहीं कि शीतकालीन का इंतजार करना पड़ेगा। स्वीकृति के लिए भेजेगा, स्वीकृति के बाद यह कानून का विधेयक इस विविध प्रावधान ओबीसी चौदह से सत्ताईस प्रतिशत बढ़ा दिया गया है। फिलहाल राज्य में है जो कि कितना है, एससी को जो कि जनजाति को छब्बीस पर, अनुसूचित जाति को दस और ओबीसी को चौदह पर। इसके अलावा आर्थिक रूप से कम दस प्रतिशत है जो कि आरक्षण। उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान से क्या असर पड़ेगा, कि जिनके खतियान लागू होने के बाद है जो कि सर्वे में नहीं है, इसका असर सरकारी नौकरी, तृतीय और चतुर्थ, इसके अलावा केंद्र सरकार और राज्य सरकार कर्मियों पर भी प्रभाव पड़ेगा। बिहार के अलग होने बड़ी संख्या में स्वेच्छा से राज्य में नौकरी का ऑप्शन चुना, उन्हें स्वजनों को इसका लाभ नहीं मिलेगा। ऐसे लोग भी दायरे से बाहर हो जाएंगे जो यहाँ बरसों से रह रहे हैं, बाद में यहाँ ज़मीन खरीद कर बसे हैं। तो मतलब 1932 के खतियान के सर्वे में आपका नाम नहीं है तो आप वहाँ के स्थानीय निवासी नहीं माने जाएंगे। इसके बाद आते हैं दूसरी खबर पर। आरक्षण का आधार है जो कि गैरकानूनी, ये ईडब्ल्यूएस के मामले में चल रहा है कि 10% जो है ये क्या गलत है, तो ये जो है इसको है जो कि संविधान पीठ ने जो कि आज भी जारी रहेगी, कोर्ट डेली सुनवाई चल रही है, इसमें गैरकानूनी नहीं बताया गया है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, इस पर कोर्ट में जो कि मामला चल रहा है। और ये जो कल डीएलएड की परीक्षा हुई है, इसमें जो कि बुधवार को आयोजन किया गया था। छात्रों ने बताया गणित व अंग्रेजी के प्रश्न अपेक्षाकृत थोड़े कठिन थे। परीक्षा 20 सितंबर तक ऑनलाइन संचालित होगी। राज्य के सभी जिला मुख्यालय में कुल 50 परीक्षा के कुल 2,30,000 छात्र छात्रा जूता मोजा पहनकर हैं जो कि कुछ छात्र उन्हें जो कि जूता उतरवाया गया। प्रथम पाली है जो कि आठ, मतलब इसमें गणित और अंग्रेजी के प्रश्न है जो कि उलझाया गया। तो इसी के साथ धन्यवाद।